विद्यार्थियों, आज का विषय है अपना बहुवचनस्य प्रयोगः, बहुवचन का प्रयोग। हम पढ़ रहे थे तृतीय पाठ, जिस, जिसका नाम है शब्द परिचय, अर्थात अकारांत जो नपुंसकलिंग शब्द है वो हम पढ़ रहे थे और हमने पढ़ लिया था अब तक सामान्य परिचय, एकवचनस्य प्रयोगः, द्विवचनस्य प्रयोगः, और आज हम पढ़ने वाले हैं बहुवचनस्य प्रयोगः। तो आइए विद्यार्थियों, कॉपी पेन साथ लेके बैठे हैं और कठिन शब्दों के अर्थ लिखते रहें और ध्यान से समझते रहें मेरे साथ। देखिए, बहुवचनस्य प्रयोगः, बहुवचन का प्रयोग। देखिए यहाँ पर आपको एक चित्र नजर आ रहा है आपकी पाठ्य पुस्तक के बिंदु अनुसार। अब यहाँ पर देखिए किस प्रकार हम इसका अध्ययन करेंगे। एतानी, एतानी मतलब ये जो चित्र है इसमें कानी क्या है, ये सब जो है ना बहुवचन में है, ठीक है ना। ध्यान रखिए दो से ज्यादा होते ही संख्या में आपको यहाँ चार नजर आ रहे हैं, लेकिन दो से ज्यादा है तो बहुवचन हो गया ना, ठीक है ना। तो एतानी यानी ये सब, कानी यानी क्या है, ये सब क्या है, ठीक है ना। एतानी कर वस्त्राणि सन्ति, ये सब क्या है, कर वस्त्र है, अर्थात रुमाल है, ठीक है ना। ये सब क्या है, रुमाल है, ठीक है। किम क्या, ठीक है ना। एतानी ये सब, ठीक है ना। पुराणानि, क्या ये सब पुराने हैं? पुराणानि का मतलब होता है पुराने, ठीक है ना। न नहीं, एतानि तु नूतनानि, ये सब, एतानि यानी ये सब, तू यानी निश्चय, नूतनानि यानी नए हैं। ये सब कैसे हैं, नए, आपको नजर आ रहे हैं ना, नए नए, ठीक है ना। तो ये सब कैसे हैं, नए हैं। तो यहाँ पर देखिए विद्यार्थियों, इस चित्र में क्या बात की गई है कि ये सब क्या है, रुमाल है। ये कैसे है, नए या पुराने, तो नए हैं, ठीक है। तो कर वस्त्राणि यानी रुमाल, पुराणानि यानी पुराने, नूतनानि यानी नए, ठीक है विद्यार्थियों, समझ में आ रहा है ना। अब यहाँ पर देखिए हम किस वचन का प्रयोग कर रहे हैं, बहुवचन का प्रयोग कर रहे हैं। आपको चित्र में भी दिखाई दे रहा है, ये भी ध्यान रखना है। और आपको यहाँ पर ये भी ध्यान रखना है कि एतानि कर वस्त्राणि, एतानि पुराणानि, ठीक है ना, एतानि नूतनानि, इस प्रकार यहाँ पर देखिए जोड़ा बन रहा है और इस प्रकार प्रश्न आपको पूछता है रिक्त स्थान दे करके, ठीक है। अन्य उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं। देखिए विद्यार्थियों, उदाहरणम है, ठीक है, आप चित्र में देख पा रहे हैं, ठीक है ना, किसका चित्र नजर आ रहा है, उपनेत्रम यानी चश्मा, ठीक है। एतानी यानी ये सब, कानी ये सब क्या है, एतानी उपनेत्राणि, एतानी उपनेत्राणि, यही आएगा ना विद्यार्थियों, ठीक है ना। पिछली बार भी आपने पढ़ा था उपनेत्र के शब्द रूप किस प्रकार हम प्रथमा में लिखते हैं, तो यहाँ पर बहुवचन में प्रथमा में क्या होगा, उपनेत्राणि, एतानि उपनेत्राणि। ये तो हो गई चित्र की बात, ठीक है ना। अब बात करें अगर चित्र नहीं हो तो रिक्त स्थान हो, ऐसे ऑप्शन दे दे अपने पास में कोष्टक में, तो कैसे भरें, तो एतानि ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए बहुवचन में नी नजर आ रहा है, यहाँ भी नी नजर आ रहा है, ठीक है ना। तो हम क्या फलानी लिख दें, ठीक है ना। बच्चों की नजर जाएगी, आपकी नजर जाएगी कि हाँ फलानी लिख दें, ये सही मैच कर रहा है, ठीक है ना। चलो माना कि फलानी लिख भी दिया, तो इसका क्या सबूत है कि यही आएगा, ठीक है। तो हमने अभी पिछली कक्षा में भी देखा और फिर से देख लेते हैं कि एक वचनम, ठीक है ना, यहां पर क्या बनता है, एतत्, यही बनता है ना। द्विवचनम, यहां क्या बनता है, एते। बहुवचनम, यहां क्या बनता है, एतानी। अब चूंकि हम बहुवचन की बात कर रहे हैं तो एतानी ही आएगा, ये दोनों की तो बात ही नहीं होगी, ठीक है ना। अब जब हम फल शब्द की बात करें, प्रथमा एक वचन की बात करें, ठीक है ना, तो क्या रूप बनेगा, फलम। द्विवचन की बात करें, ठीक है ना, तो क्या बनेगा, फले। और अगर बहुवचन की बात करें तो क्या बनेगा, फलानी, ठीक है ना। तो इस प्रकार ये दोनों सेम है, यानी एतानी फलानी, यानी सेम होने का मतलब बहुवचन में है, इसलिए हमारे पास में क्या हो जाएगा उत्तर, फलानी, एतानी फलानी। इस प्रकार हमारा ये सही हो गया। तो जब भी हम उत्तर लिखें उसकी उत्तर की जांच हमें कर लेनी चाहिए ताकि ये पक्का हो जाए कि हाँ हम सही लिख रहे हैं। ठीक है विद्यार्थियों, समझ में आ रहा है ना। अब यहाँ पर देखिए दो तरीके आपको हमने बता दिए, दो तरीके से आपके प्रश्न उत्तर पूछता है, ठीक है ना, वो हमें ध्यान में रखना है। ठीक है विद्यार्थियों, आगे चलते हैं। तानी कानी, ठीक है ना, तानी, तानी कौन से, यानी वे सब, वे सब कौन, ठीक है ना। यहां पर बात कर रहे हैं इसकी, ठीक है ना, मुंह में पानी आ गया ना, ठीक है, फल देखते ही, ठीक है। तानी यानी वे सब, जो मैंने अभी गोला किया है, वे सब। कानी क्या है, तानी कदली फलानी संति, तानी यानी वे सब, कदली फलानी यानी केले, केले के फल, ठीक है ना, संति यानी है, वे सब केले के फल हैं या केले हैं, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। किम तानी मधुराणी, किम यानी क्या, तानी यानी वे सब, मधुराणी यानी मीठे हैं, क्या वे सब मीठे हैं? आम, हाँ, ध्यान रखिए पहले भी ये शब्द आया है, आम का मतलब क्या होता है, हाँ, ठीक है ना, खाने वाला आम नहीं, यहाँ पर अव्यय है ये, इसका अर्थ होता है हाँ, आम यानी हाँ। तानी मधुराणी, वे सब कैसे हैं, मीठे हैं। पोषकाणी च, और पोषक है, पौष्टिक है, ठीक है ना, पुष्ट करने वाले हैं, मजबूत बनाने वाले हैं शरीर को, ठीक है ना। तो यहां पर देखिए तानी कदली फलानी, वे सब कदली फल हैं।
ठीक है, किम तानी मधुराणी, क्या वे मीठे हैं? आम तानी मधुराणी पोषकाणी च, वे सब मीठे भी हैं और कैसे हैं? पोषक भी हैं, ठीक है, पौष्टिक भी हैं। अब यहाँ पर देखिए अर्थ आपको पता चली गया, च यानी और, पोषकाणी यानी पौष्टिक, ठीक है, मधुराणी यानी मीठे और कदली फलानी यानी केले। ठीक है विद्यार्थियों, अब आगे देखिए यहाँ पर कि तानी कदली फलानी, प्रश्न बनेगा तो इस प्रकार बनेगा, ठीक है, तानी मधुराणी, समझ में आ रहा है? किम लगा हुआ है, किम तानी मधुराणी और तानी मधुराणी, इस प्रकार यहाँ पर ये जोड़े बने हुए हैं। ठीक है, आगे देखिए अन्य उदाहरण के माध्यम से। अब देखिए यहाँ पर, ठीक है, तानी यानी वे सब, कानी क्या है, वे सब क्या है। ठीक है, तो विद्यार्थी आपको क्या नजर आ रहा है? छाता, बरसात में हम काम में लेते हैं ना, तो यहाँ पर देखिए छाता जो होता है उसको हम बोलते हैं एक वचन में छत्रम। क्या बोलते हैं? छत्रम। छत्रम का मतलब छाता, एक वचन की बात है। जब हम रूप चलाएंगे तो छत्रम, छत्रे, छत्राणी, इस प्रकार रूप चलेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए बहुवचन है तो छत्रम, छत्रे, छत्राणी, बहुत सारे हैं ना, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? छत्राणी, ठीक है, तानी छत्राणी, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब यहां पर देखिए तानी, इसमें से कोष्टक में से छांट के लिखेंगे तो किस प्रकार लिखेंगे? तानी कमलानी, क्या लिखेंगे? तानी कमलानी, ठीक है, समझ में आ रहा है ना विद्यार्थियों। अब यहां पर देखिए दूसरे तरीके से दे दे, कैसे? जैसे कि मान लीजिएगा यहां पर दे दे कि आम्राणी, और आपको पूछे कि यहां पर बताइए एते और एतानी में से क्या आएगा, तो बताइए विद्यार्थियों क्या आ सकता है, ठीक है ना। हमने देखा आम्राणी बहुवचन है और एते द्विवचन है, ठीक है, तो एते तो नहीं आएगा, और बचा क्या? एतानी, तो यहां क्या हो जाएगा? एतानी, ठीक है। तो इस प्रकार आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं विद्यार्थियों कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आज हमने क्या पढ़ा? बहुवचनस्य प्रयोगः। तो अब तक हमने क्या पढ़ लिया? अब तक हमने पढ़ लिया सामान्य परिचय पहले भाग में, दूसरे भाग में हमने पढ़ लिया एकवचनस्य प्रयोगः, तीसरे में हमने पढ़ लिया द्विवचनस्य प्रयोगः और चौथे में हमने पढ़ लिया बहुवचनस्य प्रयोगः। इस प्रकार हमारी पाठ्य पुस्तक का जो तृतीय पाठ अकारांत नपुंसकलिंग शब्द है वो पूरा हो गया। लेकिन अब हम अगले भाग में पढ़ने वाले हैं इसके प्रश्नोत्तर, जिससे हम और अच्छे से इसको समझ पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। मेरे साथ बने रहिए, फिर मिलता हूं। नमस्कार।